मैं S K Rajput S K Rajput mathematics channel में आपका स्वागत है। आज आप लोगों को मैं साधारण ब्याज पढ़ाने जा रहा हूँ और आप लोग देखेंगे कितने इजी तरीके से और कितने तरीके से आपको पढ़ाया जाता है। आपको सवाल लगाने के लिए कॉपी पेन की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप देखते ही देखते सेकंडों में आंसर लाएंगे। देखिए कैसे। सबसे पहले बात करते हैं हम साधारण ब्याज की। तो एक सूत्र होता है साधारण ब्याज, साधारण ब्याज बराबर होता है आपका मूलधन, मूलधन गुणे में दर होता है और गुणे में समय होता है और बटे में सौ होता है। अभी तक हम जब भी कक्षा छः, सात, आठ और नौ, दस तक पढ़ते चले आए हैं तो सभी जो सवाल थे इस बेस पे लगते थे या ये इस सूत्र पे लगते थे। और इसके बाद में इसी सूत्र को हम और कई तरीक़ों से लिख सकते हैं। देखिए कैसे। देखिए यहाँ पर हम इसके बटे में एक कर लेते हैं और भिन्न ख़त्म करने के लिए हम तिरछी गुणा कर देते हैं। तो देखिए कैसे इन सौ की गुणा इसमें कर देंगे। इसको हम साठ में थोड़ा लिख लेते हैं साधारण ब्याज, और इसकी इधर गुणा करेंगे, ऐसे तिरछी गुणा कर देंगे तो गुणे में सौ हो जाएंगे। बराबर में मूलधन को हम ऐसे लिख लेते हैं साठ में, मूलधन गुणे दर और गुणे समय, ऐसे हमने लिख लिया। अब यहाँ से हमें जो निकालना पड़ेगा उसको हम पक्षांतर कर लेंगे सीधे। अब देखिए जैसे कि हमें यहाँ से मूलधन निकालना था तो ये साधारण ब्याज हो गया, गुणे में साधारण ब्याज गुणे में ये सौ हो गया। बराबर में आपको मूलधन निकालना है तो यहाँ पे मूलधन यहीं रहने दीजिए और जो ये साथ में था इधर इसके बटे में कर दीजिए, ये दर हो जाएगा गुणे समय हो जाएगा। इस प्रकार से हमें जब ये दर निकालनी पड़ेगी तो हम दर बराबर में कर देंगे, इधर मूलधन बचेगा, समय बचेगा, बटे में कर देंगे। ऐसे ही हमें समय निकालना होगा तो हम समय बराबर में करेंगे, बटे में मूलधन और दर बचेगी। तो इस प्रकार से अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा सूत्र बढ़ाना चाहें तो हमारे पास बहुत सूत्र हो जाते हैं। तो देखिए हम आप लोगों को बिल्कुल इजी तरीके से बताएंगे, कॉपी पेन की कोई ज़रूरत नहीं, सूत्रों की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर हम इनको रटते रहेंगे तो हम रट नहीं पाएंगे और हमारे पास इतना समय भी नहीं होता है कि हम इन सूत्रों को लगाएं और सूत्रों को यूज करें और इनके द्वारा कोई सवाल लगा पाएँ, क्योंकि कंपटीशन में सभी लोगों को सेकंडों में आंसर चाहिए होता है और सभी के पास समय कम होता है, तो हम किसी भी फार्मूले का प्रयोग नहीं करेंगे और आप लोगों को बिल्कुल इजी तरीके से बिना कॉपी पेन के हम आपको सवाल का आंसर निकालना बताएंगे। देखिए कैसे। थोड़ी सी बात हम कर लेते हैं प्रतिशत की। थोड़ा आप लोग देखेंगे, ध्यान देंगे। प्रतिशत में हम थोड़ी आपको बात बताना चाहेंगे। देखिए, ये हमारा प्रतिशत का चिन्ह होता है और हिंदी में इसे हम ऐसे लिखते हैं प्रतिशत। अब देखिए, किसी भी संख्या में आपको प्रतिशत लगाना हो तो हम क्या करेंगे, सौ से गुणा कर देंगे। जैसे हमने कहा भाई ये पाँच हैं, इन्हें प्रतिशत लिखना है। पाँच को प्रतिशत में कैसे लिखोगे भाई, हमने इसमें गुणा कर दिया सौ से। देखिए कैसे हमने सौ से गुणा कर दिया, ये पाँच सौ प्रतिशत हो गए। कितने हो गए भाई, पाँच सौ प्रतिशत। तो हम सीधे यहाँ लिख देते हैं प्रतिशत लगाने के लिए, प्रतिशत लगाने के लिए सौ से गुणा करेंगे, सौ से गुणा करेंगे। और बात जब आती है, जैसे यहाँ पे लिखा है दस प्रतिशत, अगर प्रतिशत हटाना हो, प्रतिशत हटाना हो, हटाना हो तो हम क्या करेंगे, सौ से भाग करेंगे। देखिए कैसे, जैसे यहाँ पे ये दस प्रतिशत लिखा था, अब हमें प्रतिशत हटाना है तो दस बटे में कितना कर देंगे, वन हंड्रेड। अब हमने यहाँ से जीरो से जीरो काट दिया, एक बटे दस आ गया। ठीक है, अब क्या करोगे, अब एक चीज़ और बताएंगे आपको। जैसे किसी संख्या का दस परसेंट निकालना हो तो हम बिल्कुल इजी तरीके से निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, देखिए जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया है पाँच सौ, अब आपसे कहेगा पाँच सौ का दस परसेंट निकालिए। आप क्या करेंगे, पाँच सौ का दस प्रतिशत आपको निकालना है, तो इसका निकालने का तरीका है पाँच सौ गुणे में दस बटे में सौ, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो और आ जाता है पचास। क्या आप लोग ऐसे करेंगे? ऐसे करेंगे तो बिल्कुल आपका समय नहीं बचेगा और आप पीछे हो जाएंगे। आपको क्या करना है, देखिए कैसे, किसी भी संख्या का दस परसेंट निकालना हो, जैसे पाँच सौ का दस परसेंट निकालना था, एक जीरो हटा दीजिए, बस आपका आ गया द, दस परसेंट निकल कर आ गया। जैसे आपको दो हज़ार रुपये का दस प्रतिशत निकालना है, एक जीरो हटा दीजिए, आपका 10% निकल कर आ गया। ये सब करने की कोई ज़रूरत हमें नहीं है, बिल्कुल हटा दीजिए कॉपी पेन और देख लीजिए सवाल के तरीके को कैसे करते हैं। जैसे अब ये 200 बचे हैं, 200 का 10% निकालना भाई बिल्कुल ही जी भाई, हमने क्या कहा आपसे, एक जीरो हटा दीजिए, ये 200 का 10% हो गया, राइट। अच्छा, कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई सर आप ये बताइए, आपने तो अपने मन से दो जीरो वाले सवाल लिख लिए तो आपने 10% निकाल दिया, तो अब जैसे कि किसी संख्या में जीरो ही ना हो, भाई ये संख्या हो, भाई जैसे आपने कहा कि जीरो था तो एक जीरो हटा दिया, अब इसमें जीरो ही नहीं था तो हम हटाएंगे क्या? कुछ लोगों की ये सोच रहती है। तो देखिए नहीं जीरो है कोई बात नहीं, जब जीरो ना हो पीछे से एक अंक के बाद आप दशमलव निकाल लगा दीजिए, ये 10% आ गया जी, 10% आ गया। देखिए कैसे, 414 का 10%, 414 का 10% कैसे निकालेंगे, इधर से एक के बाद ये पॉइंट लगा दीजिए, आपका 10% आ गया। चलिए आते हैं अपने पुराने टॉपिक पे, और होता है आपका सवाल नंबर 1। कैसे, साधारण ब्याज का सवाल नंबर 1 है। P बराबर, P बराबर हमने लिख दिया है एक हज़ार रुपये, P बराबर में एक हज़ार रुपये लिख दिया है, और T बराबर में हमने 2 ईयर लिख दिया है, 2 ईयर और एस आई। अब देखिए एस आई बराबर क्वेश्चन मार्क, हमने थोड़ा इसको शॉर्ट में लिख दिया है, इसको हम प्रिंसिपल लिखते हैं, प्रिंसिपल मीन्स होता है मूलधन, और इसको लिख लेते हैं टी से टाइम होता है, टाइम मीन्स समय होता है, ये आपका Simple Interest होता है। तो हमने ये शॉर्ट फॉर्म में थोड़ा लिख लिया। तो देखिए इसको कैसे हल करते हैं, विद इन सेकेंड, एक सेकेंड में आंसर। पहले तो हम थोड़ा आपको, अ, स्लो लेवल यानी बेसिक लेवल बताएंगे उसको कैसे। इसमें भी सूत्र लगा देते हैं, एस आई बराबर में पी आर टी बटे में 100। देखिए भाई सूत्र के माध्यम से कैसे आता है। देखिए अब एस आई आपको निकालनी है, एस आई बराबर में पी कितना है आपका 1000, गुणे में भाई य-, यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं है तो गुणे का चिन्ह है, ठीक है। अब P बराबर में आपका हमने लिख दिया 1000, R बराबर में अभी भाई R तो इसमें लिखी नहीं है, R तो देनी पड़ेगी आपको, R दे देते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ पे हमने दे दिया R, R बराबर में दे दिया 5%, R बराबर में 5% दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पर एस आई चाहो तो फिर से लिख लो भाई क्वेश्चन मार्क। अब देखिए यहाँ 5 से गुणा करिए और फिर टी, टी आपका 2 ईयर है, 2 से बटे में 100, 1 2 1 2। अब 10, पाँच दूनी 10 और 10 दसामन 100, एस आई कितना आ गया आपका 100। क्या आप ऐसे करेंगे? ऐसे करोगे अच्छा, ये जो आर है आपका ये दर है। दर हम बताना थोड़ा भूल गए थे तो हमने बता दिया आर आपकी, आर मीन्स रेट होता है। क्या होता है? रेट। रेट मीन्स होता है दर, जो आपकी पाँच प्रतिशत थी। ठीक है, इस प्रकार से ये हमारा बेसिक, अ, लेवल था। अब हम आपको दूसरे तरीके से इसको सेकंड विधि में हम बता रहे हैं, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से। देखिए कैसे, फिर से हम सवाल को नोट करेंगे। पहला सवाल है इसलिए थोड़ा विलंब होगा। जैसे P बराबर में हमने लिख लिया एक हज़ार और T बराबर में लिख लिया हमने टू ईयर और R बराबर में लिख दिया हमने फाइव प्रतिशत और एस आई बराबर क्वेश्चन मार्क। अब देखिए आते हैं शॉर्ट ट्रिक पे। देखिए कैसे आपको क्या निकालना भाई, पाँच परसेंट। कितना निकालना है? पाँच परसेंट। अब देखिए एक हज़ार का पाँच परसेंट कैसे निकालेंगे आप लोग, एक हज़ार का पाँच परसेंट कैसे निकालेंगे? देखिए अब हमने यहाँ पे पाँच प्रतिशत चाहिए, पाँच प्रतिशत चाहिए तो क्या करोगे आप, सीधे दस परसेंट निकालिए। दस परसेंट निकालने के लिए यहाँ पे क्या होगा, ये आपका सौ आ गया। हमने पाँच परसेंट निकालना था, इसकी जगह पे हमने कितना निकाल लिया, दस परसेंट। अब दस परसेंट निकाल लिया, ये पाँच प्रतिशत जो है ये क्या है, दस का आधा। दस का क्या है, आधा है। जब इसका ये आधा है और ये दस परसेंट हमने निकाला है तो इसको भी आधा कर दीजिए, तो ये कितना हो गया, पचास रुपए। कितना हो गया, पचास रुपए। भाई एक हजार का पाँच परसेंट पचास रुपए आ गया। ठीक है, अब देखिए क्या करते हैं भाई, ये तो ये एक साल का ब्याज आ गया। जब एक साल का ब्याज पचास रुपए है तो दो साल का ब्याज सौ रुपए हो गया। ठीक है, एक साल का ब्याज पचास रुपए तो दो साल का ब्याज सौ रुपए। ये हमारी सेकेंड ट्रिक थी। कौन सी ट्रिक थी? सेकेंड। ये ट्रिक थी आपकी सेकेंड। अब आपको हम नेक्स्ट ट्रिक में भी इसको फिर से बताएंगे कैसे। ये भी तरीका आप छोड़ दीजिए, बिल्कुल इजी तरीका, कुछ भी निकालने को कहे। देखिए हम कुछ नहीं करेंगे, आपको बिल्कुल इजी तरीके से। जैसे हमारा मूलधन है एक हज़ार रुपये, समय है दो वर्ष और दर है पाँच प्रतिशत। अब जो भी हमारा साधारण ब्याज होता है वो दर और समय के गुणनफल के प्रतिशत के बराबर। जैसे दर और समय का गुणनफल ये कितना हो गया, पाँच दूनी दस। अब क्या करोगे भाई, हमने कहा जो ब्याज होगा वो दर और समय के गुणनफल के बराबर होगा। अब भाई गुणा की दी, पाँच दूनी दस, अब इसमें प्रतिशत लगा दीजिए, प्रतिशत लगा दीजिए दिया है। अब क्या करोगे, जो इसमें दस प्रतिशत आया है वही आपका ब्याज है। देखिए कैसे, जैसे हमने निकाल दिया भाई, हमने कहा ये इसका दस प्रतिशत आ गया, इसका दस प्रतिशत निकाल दीजिए, एक हज़ार का दस प्रतिशत कितना हो गया, हमने ये कहा आपको दस प्रतिशत निकालना है, एक जीरो हटा दीजिए तो सौ आ गया। ठीक है, तो आपको कौन सी ट्रिक यूज करनी है, हमने क्या किया, समय और हम यहाँ पे फार्मूला बेस से बता देते हैं, एस आई बराबर होता है आर गुणे में टी, ये हम ऐसे लिख सकते हैं, प्रतिशत भी लगा सकते हैं। तो आर कितना है भाई, पाँच है, गुणे में टी आपका कितना है, दो है, और प्रतिशत लगा रखेंगे, पाँच दूनी दस प्रतिशत हुआ, एक हज़ार का दस प्रतिशत निकालेंगे, एक हज़ार का दस प्रतिशत का किसी भी संख्या का दस प्रतिशत निकालने के लिए हमने कहा एक जीरो आप हटा देंगे। इस प्रकार से हमारा जो साधारण ब्याज का था वो पहला सवाल हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है P बराबर में पच्चीस सौ रुपये, P बराबर में हमने दे दिया पच्चीस सौ रुपये। अब R बराबर में दे दिया हमने आठ प्रतिशत, भाई ये हमारी रेट हो गई, रेट यानी दर हो गई है। अब इसके बाद में आपको क्या चाहिए, T बराबर में हमने फोर ईयर, फोर ईयर। अब भाई क्या करना है, दस भी नहीं है, टू भी नहीं है, तो कुछ कोई बात नहीं, ठीक है, आप इसकी गुणा करिए समय और दर की, आठ चक्कू बत्तीस परसेंट इसका निकाल दीजिए, पच्चीस सौ गुणे में बत्तीस बटे में सौ, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो। अब क्या करेंगे, गुणा करने के लिए चाहो तो डायरेक्ट पच्चीस दूना पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर और पाँच आठ सौ रुपये, ये आपका आठ सौ रुपये ब्याज निकल कर आ गया है। ठीक है, तो सभी सवालों को इस प्रकार से करेंगे। अगला सवाल देखेंगे, ये हमारा सवाल नंबर दो था इस प्रकार से। ठीक है, इसी के साथ में आपको सवाल नंबर तीन बताएंगे, वो भी देखिए कैसे, बिल्कुल इजी तरीके से। सवाल नंबर तीन, सवाल नंबर तीन थोड़ा बड़ा सवाल है इसलिए हम उसको डबल तरीके से बताएंगे। सवाल नंबर तीन में दे दिया है P बराबर में, P बराबर में दे दिया है तीन हज़ार रुपये। ठीक है, P बराबर में हमने लिख लिया भाई तीन हज़ार रुपये, P बराबर में तीन हज़ार रुपये लिख लिया है। R बराबर में दे दिया है आपका चार प्रतिशत, R बराबर में दे दिया है चार प्रतिशत और T बराबर में दे दिया है फाइव ईयर, फाइव ईयर। बिल्कुल इजी सवाल, बिल्कुल इजी है, आप लोग पिछले तरीके से निकाल सकते हैं। देखिए कैसे हमने गुणा की, चार पंचे बीस, इनकी गुणा कितनी हो गई, चार पंचे बीस प्रतिशत। अब देखिए भाई ये तीन हजार रुपये थे, तीन हजार रुपये का बीस प्रतिशत निकालना आपको, तो क्या करेंगे आप भाई, हमने कहा दस प्रतिशत निकालने के लिए एक जीरो हटा दिया, हटा दिया। अब दस का ये कितने गुना है, दो गुना है, ये दस का दो गुना, इसलिए इसको दो गुना कर दीजिए, छह सौ रुपये आ जाएगा। भाई इसका मूलधन वो ब्याज जो था वो आपका छह सौ रुपये आ गया है। चाहो तो इसको बिल्कुल अपने तरीके से कर लो, चार पंचे बीस, इसकी गुणा बीस हुई और गुणे में मूलधन कितना, तीन हजार रुपये बटे में सौ, एक जीरो एक जीरो एक जीरो, तीन दूना छह सौ रुपये। इस प्रकार से भी ब्याज आपका छह सौ रुपये। और चाहो तो जो हमने तरीका बताया उस प्रकार से भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल देखेंगे आप लोग, सवाल नंबर चार। सवाल नंबर चार, इसको देखिए कैसे करेंगे। इसमें थोड़ा हम, अ, डिफरेंस लाते हैं, थोड़ा चेंज करते हैं, फिर हम इसको बिल्कुल इजी तरीके से कैसे निकालते हैं। देखिए इसमें हमने ले लिया P बराबर में चार हजार, P बराबर में चार हजार ले लिया, और इसमें पहले वर्ष जो इसकी दर थी, पहले वर्ष मतलब दर अलग-अलग दी है, पहले वर्ष, पहले वर्ष इसकी दर थी वो आपकी थी, अ, चार प्रतिशत, पहले वर्ष चार प्रतिशत थी। दूसरे वर्ष, दूसरे वर्ष इसकी जो दर थी वो थी आपकी तीन सही एक बटे दो, तीन सही एक बटे दो प्रतिशत। तीसरे वर्ष, एक मिनट भाई सॉरी, तीसरे वर्ष इसकी जो दर है चार सही एक बटे दो प्रतिशत, ठीक है, चार सही एक बटे दो प्रतिशत। अब देखिए हमारे पास मूलधन आ गया, हमारे पास पहला वर्ष, दूसरा वर्ष और तीसरा वर्ष, कुल मिलाकर हमारे पास कितने वर्ष हो गए, तीन वर्ष। तीन वर्ष का हमें चाहिए क्या, साधारण ब्याज। अब देखिए कैसे निकालते हैं, आप लोग कैसे निकालेंगे हमें पता है। देखिए आप लोगों का तरीका जो है वो बेसिकली होगा। कैसे, जैसे हमने बताया साधारण ब्याज बराबर, साधारण ब्याज बराबर आप लगा देंगे क्या, इसको इंग्लिश में लिखते हैं शॉर्ट फॉर्म में, एस आई बराबर में पी आर टी और बटे में सौ। तो आप क्या करोगे भाई, ये पहले वर्ष का हो गया, फिर दूसरे वर्ष में पी आर टी बटे में सौ प्लस तीसरे वर्ष पी आर टी बटे में सौ। आप ऐसे ही निकालेंगे, बिल्कुल इसी तरीके से अलग-अलग आप निकाल कर और इसको जोड़ सकते हैं, तीनों साल का ब्याज आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे ऐसे करने की कोई ज़रूरत नहीं, कोई ज़रूरत नहीं। देखिए कैसे हम करते हैं, आप लोगों को सिखाएंगे, हमने इसीलिए पहले ही बोल दिया था आपको पेन कॉपी की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए कैसे करते हैं, इसको जोड़ेंगे हम यहाँ से, हमने बता दिया भाई दर टोटल कितनी है, इसको जोड़ लीजिए। हम पहले से चार तीन सात और चार ग्यारह, हमने क्या जोड़ा, चार तीन सात और चार ग्यारह। अब देखिए भाई ये आधा था, ये भी आधा है, डायरेक्ट जोड़ लीजिए, ये आधा और आधा एक हो गया, आधा और आधा एक और चार पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ और चार बारह। दर टोटल कितनी हो रही भाई, बारह प्रतिशत। कितनी हो रही है ये बारह परसेंट तीनों साल की निकल के आ गई दर। और हमने आपको बता दिया कि ये तीन साल की बारह परसेंट दर हो गई तो बारह ही परसेंट ब्याज हुआ चार हजार रुपये का। आप बारह परसेंट निकाल दीजिए बटे में सौ। अब जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, बारह चक्कू अड़तालीस और ये जीरो रख दीजिए। इस प्रकार से आपका ये ब्याज निकल कर आ गया है। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, उसको कैसे करते हैं। ठीक है, देखिए सवाल नंबर पाँच, अब आपको सवाल नंबर पाँच बताएंगे। इसमें भी एक सवाल हम बिल्कुल इसी तरीके का लाएंगे। पहला है, अ, सवाल, जैसे P बराबर में दे दिया है आपको तीन हजार रुपये, P बराबर में आपको दे दिया है तीन हजार रुपये और नौ प्रतिशत वार्षिक। अब भाई देख लीजिए, R बराबर में दे दिया है, R बराबर में नौ प्रतिशत दे दिया है, R बराबर में नौ प्रतिशत और T बराबर में दे दिया है थ्री ईयर, T बराबर में थ्री ईयर। अब इसको कैसे लगाएंगे, आपको बिल्कुल इजी तरीका बताया हमने। इसकी गुणा कीजिए, नौ तिया सत्ताईस, इसका सत्ताईस परसेंट निकाल दीजिए, तीन हजार गुणे में सत्ताईस बटे में सौ, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, सत्ताईस तिया इक्यासी, आठ सौ दस रुपये आपका ब्याज निकल कर आ गया है। ठीक है, कहीं पे भी आपको पेन चलाने की ज़रूरत नहीं है और बिल्कुल इजी तरीके से आप हल कर सकते हैं। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, उसको भी कैसे करते हैं। ठीक है, सवाल नंबर छः।
सवाल नंबर छः देखिए, इसको कैसे करते हैं। इसमें भी हम कोई भी जो है मूलधन ले लेते हैं। इसमें हमने ले लिया मूलधन दो हज़ार रुपये, ठीक है, मूलधन दो हज़ार रुपये ले लिया। अब इसमें आपकी दर जो है साढ़े तीन प्रतिशत, आर बराबर में तीन सही एक बटे दो प्रतिशत, तीन सही एक बटे दो प्रतिशत, और इसमें आपको टी दे दिया गया है सिक्स ईयर, टी दे दिया गया है सिक्स ईयर। अब आप इसको कैसे करेंगे, देखिए इसको कैसे करेंगे, बिल्कुल इजी सवाल है। हमने आपको बताया दर और समय का गुणा कर दीजिए, दर और समय का भाई तीन सही एक बटे दो और गुणे में छः। अब इसको क्या करेंगे, तीन दूनी छः और एक सात बटे दो गुणे में छः, दो एकन दो तिया बराबर में सात तिया इक्कीस प्रतिशत, क्या आ गया, इक्कीस प्रतिशत आ गया भाई। तो ब्याज कितना, दो हजार रुपये का इक्कीस प्रतिशत बटे में दो जीरो, जीरो से जीरो जीरो, अब इक्कीस दूना बयालीस और ये जीरो बचा था यहाँ रख देंगे। इस प्रकार से आपका ये चार सौ बीस रुपये आपका साधारण ब्याज आ गया है। और ये हमारा साधारण ब्याज का पार्ट वन है। और अगर आप लोगों को मेरा तरीका अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। धन्यवाद।